दोस्तों, मेरा नाम है शुभम। आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊँ DSSB की पोस्ट कोड 99/20 के बारे में complete information, exam pattern, exam syllabus, total number of form, total number of vacancy पर सीट कैंडिडेट। क्योंकि अगर आपने DSSB का कभी भी कोई एग्जाम नहीं दिया, पहली बार देते तो DSSB का थोड़ा सा exam pattern है, तो उस वो भी पूरी मतलब पूरी वीडियो देखना, बेशक यार फास्ट फॉरवर्ड करके देख लेना, पर पूरी देख लेना, इंपॉर्टेंट जरूर जरूरी है वीडियो, ठीक है। यहाँ पे देख लेते हैं 99/20 आपको पता है ऑक्शन रिकॉर्डर है, फी कलेक्टर और सब इंस्पेक्टर की यहाँ पे पोस्ट आई, ठीक है। जनरल कैटेगरी में कितने बच्चों ने Form भरा है, 72,349 बच्चों ने Form भरा है। Vacancy कितनी है, Vacancy मात्र 67 है। अगर हम अप्रोक्स देखें एक सीट पे कितने बच्चे आ रहे हैं, 1080 एक सीट पे आ रहे हैं। ओबीसी कैटेगरी में देखें तो 22,618 Form भरे गए, Vacancy यहाँ पे 28 है। और अगर हम पर कैंडिडेट सीट की बात करते हैं, एक सीट पे कितने बच्चे हैं, तो 808 है अप्रोक्स, ठीक है। एससी कैटेगरी में 41,245 बच्चे ने Form भरा है, ठीक है। Vacancy 16 है। और एक सीट की अगर हम बात करते हैं तो 2578 यहाँ पे एक सीट पे बच्चे आ रहे हैं। एसटी कैटेगरी में देखें तो 10,600 Form भरे हैं, 7 Vacancy है, 1541 यहाँ पे एक से एक कैंडिडेट मतलब एक सीट पे कैंडिडेट है, ठीक है। यहाँ पे देख लेते हैं टोटल Form जो भरे गए हैं 1,46,812 हैं इन चारों कैटेगरी के मिला के। अब आते हैं इसके ऑफिशियल नोटिफिकेशन में, तो ये रहा इसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन, आप देख सकते हो यहाँ पे इसकी Vacancy वगैरह, ठीक है। ये देखो मैंने यहाँ पे कर देता हूँ, ठीक है, ये आप देख सकते हो, ये है इसकी Vacancy, ठीक है। 99/20 fee collector sub inspector, ठीक है, fee collector sub inspector auction recorder, यहाँ पे दिल्ली एग्रीकल्चर मार्केटिंग बोर्ड है, ये यहाँ पे सी, ये ग्रुप सी की यहाँ पे पोस्ट है ये, ठीक है। 1900 का पे ग्रेड है। ईडब्ल्यूएस की अगर हम Vacancy की बात करते हैं तो 13 ईडब्ल्यूएस की Vacancy है, जनरल की 67 है, ये मैं बता चुका हूँ, ओबीसी, एससी, एसटी, और यहाँ पे टोटल आ रही है। फिर यहाँ पे पीएच वगैरह आ गई है, ठीक है। उसके बाद अगर हम आगे बात करते हैं तो आगे यहाँ पे क्या है, हम मैं आपको बता, इसकी जो अगर हम एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की बात करते हैं तो यहाँ पे एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया में यहाँ पे क्या है, ये यहाँ पे ये रिपोर्ट, ठीक है। एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया में नंबर ऑफ Vacancy मैं आपको बता चुका हूँ, टोटल 131 है। एजुकेशन क्वालिफिकेशन में यहाँ पे एसेंशियल की बात करते हैं तो एसेंशियल में क्या है, बस आपके पास 12th होनी चाहिए किसी भी रिकॉग्नाइज बोर्ड से, जो भी आपने कहीं से भी करी हो, बस एक रिकॉग्नाइज बोर्ड होना चाहिए। डिजायरेबल की बात करते हैं, डिजायरेबल क्या होता है भाई, आपके पास हो तो भी चलेगा, ना हो तो भी चलेगा, तो ऐसी कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। सर्टिफिकेट या फिर ट्रेनिंग मैनेजमेंट का आपके पास कुछ होना चाहिए, अगर नहीं भी है तो भी कोई दिक्कत नहीं है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। एक्सपीरियंस बात करते हैं, सरकारी नौकरी में एक्सपीरियंस काफ़ी कम जगह मांगते हैं, ठीक है। एसेंशियल तो नील है, यानी कि नहीं चाहिए वैसे तो, डिजायरेबल अगर हो तो अच्छा है, नहीं तो कोई बात ही नहीं है, ठीक है। एक्सपीरियंस में मार्केटिंग मैनेजमेंट फॉर 3 ईयर, ठीक है। पे स्केल की बात करते हैं तो बा, बा, 5200 से लेके 2200 का है, ग्रेड पे मैंने आपको बता दिया, 1900 है, ग्रुप सी की Vacancy है। एज लिमिट की बात करते हैं तो एज लिमिट जो यहाँ पे 18 से 27 यहाँ पे इसकी एज लिमिट है। ये अब एज कब से काउंट होगी, जब इस Form की लास्ट डेट है तो जब से आपकी Form की, जब से आपकी एज काउंट होगी। यूँ नहीं कि अगर मानो इसका एग्जाम बाद में नहीं हुआ तो जब तक नहीं। अब जैसे 51/13 का हो रहा है, कितने बच्चे ओवर एज हो गए, लेकिन वो अभी तक क्यों दे रहे हैं, क्योंकि भाई जब उन्होंने Form की लास्ट डेट थी उस दिन तो उनकी एज कैलकुलेट होगी। अगर मैं इसके सिलेबस वगैरह की बात करता हूँ कि क्या क्या इसका एग्जाम में कितने फेज़ हैं, एक ही एग्जाम होगा, कितने होंगे, तो वो देख सकते हो आप यहाँ पे है, ये रही यहाँ पे हमारी पोस्ट, ठीक है।
ये देख सकते हो आप, ये रही हमारी पोस्ट यहाँ पे निन्यानवे बटा बीस, ठीक है। यहाँ पे देख लेते हैं, दो घंटे का पेपर होगा, 200 क्वेश्चन होंगे, 200 ही मार्क्स के होंगे। कैसे कैसे होंगे देखो, इसका थोड़ा सा exam pattern अलग होता है, ये मैं आपको समझाऊंगा अभी अगली पी डी एफ में दिखाता हूँ, ठीक है। देखो यहाँ पे क्या है, बीस बीस, ये चालीस चालीस नंबर का ईच सेक्शन है। क्या क्या सेक्शन है, ठीक है, जनरल अवेयरनेस है, फिर रीजनिंग आ गई, फिर आपकी मैथ आ गई, फिर इंग्लिश आ गई और फिर हिंदी आ गई, ठीक है। कैसे कैसे है कि थोड़ा सा बस इन्होंने यहाँ पे कर रखा है, ठीक है। चालीस चालीस का ईच सेक्शन है, दो सौ यहाँ पे ये मार्क्स है, ठीक है। कोई सेक्शनल कट ऑफ नहीं होती। अगर कोई कहेगा कि क्या इसमें सेक्शनल कट ऑफ होती है, नहीं, इसमें कोई सेक्शनल कट ऑफ नहीं है। आपको ओवरऑल नंबर लाने जितने भी लाने। टाइम इसमें हमारा यहाँ पे दो घंटे के इन्होंने दे रखा है, 200 मार्क्स का दे रखा है। अब इसका एग्जाम क्या है, कैसा होता है, देखो एग्जाम थोड़ा सा इसका अलग होता है, वो मैं आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पे कहाँ है, ये रहा हमारा एग्जाम, ठीक है। आप देख सकते हो जैसे ये है। अब इसमें यहाँ पे क्या क्या होता है, यहाँ पे देख सकते हो सबसे पहले इसमें आती क्या है, सबसे पहले रीजनिंग आती है। ये इन्होंने एक वो मतलब ऑर्डर है, उसी ऑर्डर से आपको भी करना पड़ेगा, उसी ऑर्डर से ये सेट करते हैं। आप क्या सेट करते हैं, देखो सबसे पहले आएगी आपकी चालीस नंबर की रीजनिंग, फिर उसके बाद आएगी आपकी चालीस नंबर की जीके, फिर उसके बाद आएगी आपकी चालीस चालीस नंबर की मैथ, मैथ के बाद फिर आपकी आएगी चालीस नंबर की इंग्लिश और उसके बाद चालीस नंबर की हिंदी। अब आप क्या होगे, इसमें क्या दिक्कत है, ये तो नॉर्मल है, नहीं ये नॉर्मल नहीं है। अब आपको बताऊं, देखो यहाँ पे आप क्वेश्चन देखो, सेक्शन वन मेंटल एबिलिटी वन, ठीक है, मेंटल एबिलिटी वन है, ठीक है। अब देखो यहाँ पे जैसे हमारे बीस क्वेश्चन होंगे पहले, ठीक है, अठारह उन्नीस बीस। अब देखो जब ये बीस क्वेश्चन है तो सबसे पहले आपको यही बीस क्वेश्चन करने पड़ेंगे, बेशक आपको कितना टाइम लगे। जब आप ये बीस क्वेश्चन सबमिट कर दोगे, मानो भाई मैंने बीस क्वेश्चन कर लिए, बीस में से एक आध कर लिया, दो आर कर लिए, मानो कितने भी कर लिए, जितने मुझे आते मैंने उतने कर दिए। उतने के बाद मानो मैंने सबमिट पे क्लिक करा, सबमिट पे क्लिक करने के बाद मैं आगे बढ़ूंगा। अगर मुझे मानो मेंटल एबिलिटी, मानो इन्होंने एक सेक्शन को भी दो सेक्शन में बांट रखा है, मानो अगर आपको कोई मैथ खाली रीजनिंग है तो रीजनिंग को उन्होंने क्या कर रखा है, दो सेक्शन में बांटते हैं, बीस नंबर की एक और बीस नंबर की एक। जब आप पहले वाले पार्ट को पहले वाले पार्ट को सबमिट करोगे तब आप अगले पार्ट में जाओगे, और फिर अगर आपने एक बार पहला पार्ट सबमिट कर दिया, अब आपके अब आप पहले वाले पार्ट में नहीं जा सकते। तो ये इसका एक एलिमिनेशन मेथड इन्होंने कर रखा है, कुछ भी मान सकते हैं, क्योंकि बहुत बच्चों को टाइम मैनेजमेंट का नहीं पता होता। अभी बताऊँ टाइम मैनेजमेंट में क्या लफड़ा पड़ता है वो भी बताऊँ, ठीक है। अब जैसे कि हम देख लेते हैं यहाँ पे, ये देख लिया आपने बीस नंबर आपने सबमिट करा, बीस को बीसवें क्वेश्चन पे, फिर आप अगले पे जाओगे। जब आप अगले पे जाओगे, आप जब भी रीजनिंग पे ही हो, तो ऐसे करके बीसवें सेक्शन में इन्होंने दस सेक्शन टोटल यहाँ पे बांट रखे हैं, मतलब दस इन्होंने वो दे रखे हैं पार्ट, मतलब पूरे पेपर में दस पार्ट कर रखे हैं, जिसमें से दो आपके रीजनिंग वगैरह के। अब इसमें टाइम मैनेजमेंट का क्या लफड़ा पड़ता है, टाइम मैनेजमेंट का लफड़ा ये पड़ता है, मानो भाई सबसे ज़्यादा टाइम कंज्यूमिंग क्या होते हैं, सबसे ज़्यादा टाइम कंज्यूमिंग आपके होते हैं रीजनिंग और मैथ, जहाँ तक है, ठीक है। अब इन्होंने यही पहले दे दी, यानी कि सारा टाइम तो कंज्यूम हो गया। मानो भाई आपको रीजनिंग में काफ़ी टाइम लग गया, रीजनिंग के बाद फिर इंग्लिश में, वो इंग्लिश में सॉरी जीके में, जीके तो चलो जीके तो भाई कोई क्वेश्चन पढ़ना है, आता है तो सही है, नहीं आता तो सही है। मानो मेरे पास चालीस चालीस क्वेश्चन मेरे हिसाब से अगर हम माने तो बीस मिनट लगेंगे हमें चालीस क्वेश्चन के लिए मेरे हिसाब से तो, ठीक है। उसके बाद अगर हम देखें, उसके बाद आते हैं फिर मैथ। मैथ काफ़ी टाइम टेकिंग होती है, काफ़ी टाइम लेती है। तो उसके बाद देखो मैथ के बाद क्या होता है, मैथ में बहुत बच्चों का टाइम बहुत जल्दी निकल जाता है, तो उसकी वजह से क्या होता है वो इंग्लिश और हिंदी छोड़ देता है, मतलब इंग्लिश और हिंदी के काफ़ी क्वेश्चन रह जाते हैं, क्योंकि आपके पास मानो जो भी टाइम रिमेनिंग होता है आप उसमें अस्सी क्वेश्चन नहीं कर पाते हो। और कई बार बच्चे क्या करते हैं, मानो जो बच्चे ध्यान कर लेते हैं कि भाई मुझे मैथ और इंग्लिश भी करनी है, तो उसमें क्या होता है, मानो आपने मैथ कर ली, मैथ आपने कहा मैं बीस नंबर की करूँगा बस, बीस नंबर की करने के बाद अब आप जाते हो बाकी के अलग सेक्शन पे, अलग सेक्शन पे भाई मैंने मानो अस्सी, मैंने मानो चालीस मिनट मैंने हिंदी और इंग्लिश दोनों के लिए बचा ली। अब इसमें क्या होता है, सपोज आपने पैंतीस मिनट में दोनों सेक्शन कर लिए, भाई आपने इंग्लिश सबमिट करा, इंग्लिश सबमिट करने के बाद आप हिंदी पे आ गए, हिंदी भी कर लिया आपने, मात्र आपने पैंतीस मिनट में मानो अस्सी क्वेश्चन कर लिए। अब आपके पाँच मिनट रह गए, अब आप उन पाँच मिनट को कहीं यूटिलाइज नहीं कर सकते। क्यों? क्योंकि भाई आपके पास क्या होगा पाँच मिनट यूटिलाइज करने का। अगर मैं मानो सबसे नीचे आता हूँ, मैं जो सबसे नीचे इन्होंने दे रखे वो हिंदी है, मैं केवल उस पाँच मिनट में जो मेरे बीस क्वेश्चन है लास्ट, क्योंकि लास्ट मैंने बताया पैटर्न दे रखा है इन्होंने एक सेट, तो लास्ट केवल आप उन बीस क्वेश्चन को ही छेड़ सकते हो जो आपके हिंदी के भी दो पार्ट हो गए, मैंने आपको बताया ना दो दो पार्ट में बांट रखे हैं सब सेक्शन, तो हिंदी वाले भी इन्होंने यहाँ पे दो में कर दिया एंड में, तो केवल आप उन पाँच मिनट में वो बीस जो क्वेश्चन है उन्हें ही छेड़ सकते हो, किसी को नहीं छेड़ सकते, क्योंकि बाकी सारे आपने सबमिट कर दिए हैं और सबमिट करने के बाद आप वापस उसमें नहीं जा सकते। तो यार ऐसे ऐसे मैंने आपको मैं मैंने पूरा एफर्ट करा कि आपको समझ आ जाए DSSB का exam pattern. अगर आपने DSSB का अभी तक कोई भी एग्जाम नहीं दिया है तो यार मेरे हिसाब से आपको आज की इस वीडियो में कुछ भी कुछ भी दिक्कत हो तो नीचे कमेंट कर देना। अब मैं मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।